तो Redmi Note 8 Pro में नया MIUI 11.0.4.0 का अपडेट आ चुए जो कि Android 10 के साथ 10 नय फीचर्स के साथ आया है जिसमें आपको 10 नय फीचर्स में आपको दिखाना वालो हो गर आप पहली बार Android 10 में अपडेट कर रहे हो तो मैंने एक वीडियो की लिंक डिस्कुशन में देरे कि आप उसको जाकर वीडियो के लास्ट में देख लेना क्योंकि उसमें मैंने Android 10 के जो है वो तीस से भी जादा नए फीचर्स पता है तो अगर आप पहली बार नहीं अपडेट कर रहे हो और पहली बार आपने इसको में 11.0.3.0 सो 4.0 मा अपडेट कर रहा है तो यहां पर 10 नए फीचर्स देखने को मिलता है जैसे कि सबसे पहले तो आपको जून का सिकुरिटी पैच लवल देखने को मिलेगा लेटेस जून का सिकुरिटी पैच लेवल अब जो आगे फीचर्स दिखाना वालो इसके लिए आपको अपने सिस्टम एप्लेट को भी अपडेट करना पादेगा क्यों कि अप्लेट के साथ स्थी अपने एप्लarchy अपडेट नहीं करता है और अभो मोल्ड है तुम मिल पर अप्डेत के बाद ऐतको अब तो नीम आं पर जितने भी सिर्चम है उनको अप्डेट कर लेग ना जैसे आपको अपको आपडेट में अपडेट में आपको अपडेट कर ले ना अब जो कि आपको देखने को मिले ना तो आपको दूसरा फीचर जो मिलता है अगर आप अपने अप्र आपको नाए ओपछन देखने को मिलेगा scan and pay तो यह मी पे एप्लिकेशन ने शॉट कट बना दिया इसका जो कि आप यहाँ पर add कर सकता है अपने quick toggle में जो कि आप आपको गैल्री में देखने को मिलेगा अगर आप देखेंगे तो आपको नया UI देखने को मिलेगा completely change हो चुग है जो कि आपको MIUI 12 में देखनों को मिलता सेम उसी तरह का आपको यहाँ पर UI देखने को लगेगा तो यहाँ पर भी आप इसको pinch out pinch in कर सकते हैं जो कि आप एलबम को अलग अलग तरह साथ मापको आपको ऑप्षिंग जए उसका भी यू आइच कर देगा है क्लिप में काफी सारे उपशिंग को मिलेंगेotte को एडिजिट करने के लिए पर आपको यह ऑप सब्सक्राइब में ज़ेंस फिर सब्सक्रानी तरह से फार करेगा क्योंकि आप यूज्स कर सकते हैं साथ महीं और देखने मिलेगी आपको एडिए में अगर आप फोटो के एडिट पर जाएंगे तो अपको स्काइब मौड में नए फीचर देखने मिला दाइनमिक, तो ये पहले आपको MYUOn trial में देखने मिलता लेकिन इस अब्रेट के बाद आपको डाइनमिक में भी आपको देखने मिल जाएगा, पॉइल भी आपको आपको गड़raf चेंसे कि वाले दीखा रहा हूं और next change की बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो browser था अब उसको नाम change कर गए me browser कर दिया उसको logo भी change कर दिया है तो अब यह आपका me browser देखने को मिलगा चूकि आपका दिखने में अंदर वैसा ही रहेगा जैसे कि आपको पता है घटिया सा और बेकार सा यहाँ पर रहेगा यहां पर आपको दिखे करके अब इसको यसको कर सकते है अब इसको की वीडियो प्लेईर्स अनको से där सकते हैं अब इससे क्या होगा आप जब भी YouTube यूज करेंगे तो यह आपके YouTube में वर्क करेगा, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक वीडियो चला कर दिखाता हूं, और यहाँ पर आपको राइट में देखना को मिलेगा कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर आपको यह कुछ फीचर्स देखना को मिलेगा, यहां से आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, स्क्रीन शॉट ले सकते है, जैके लिजो चांए, कड़ते हैं, और इसको, स्क्रीन को यहां पर आपको दिखाता हूं तो नेटवर्क एंड शेरिंग में आप जाएंगे तो यहां पर आपको प्राइवेट डियान देखने हो मिलेगा चुकि आप यूज कर सकते हैं ज्यादा मैंने इसको चेक नहीं करा है लेकिन आपको नए ओप्शन देखने हो मिलता है इसके ल अब देखें यहां पर एब ड्रोवर का जोब कुछ लाइट साफ पुडर देखने हों मिल रहा है लेकिन यह पहले नहीं देखने हों मिलता हूं इसके लाइब ब्रॉवर की सैटिंस अप तभी आन कर पाते हैं जब आप इसको हिया से renew乐 लेकिन आपको यह डार्क लिए यहां पर इस तरह से दिखाता है लेकिन वह तो कुछ है नहीं लेकिन आपको काफी सारे ओप्शन देखने हो मिल जाएंगे जो कि आपको बेसिक हैं यहां पर आप एप केटेगरी इसको भी एड कर सकता है कुस्टमाइज वगयार कर सकते हैं औ लेकिन अगर आपने पहली बार अपडेट करें तो काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जैसे कि मैंना आपको बताया वीडियो की लिंक आपको डिस्टिशन मिल जाएंगे वहाँ पर चेक कर सकते हैं जैसे कि यहां से आप आप एक्स्पोजर को भी एडिजस कर सक लड़के के लिए होता है लड़को यार मत यूस कर अगरो फिलाल आपको फिंगर पिंट शटर का भी यहां पर ऑप्शन अभी तक देखने को नहीं मिलता है सैटिंग में तो फिलाल यह कुछ फीचर्स तो जो शायद किसीन आपको नहीं बताया होंगे वीडियो पसंद यह तो लाइक कर देना लिंक मिल जाएगे इसके और फिचर्स जानने के लिए और इसको अपको अपडेट नहीं मिला तो अपडेट की डाउनलोडिंग भी डिसक्रिशन मिल जाएगे वह से जाकर डाउनलोड करके इंस्ट्रॉल कर सकते हैं